क्वेश्चन है when a number is successively divide by three four seven the remainder obtained two three five respectively what will be the remainder when eighty four when eighty four divides with the same number. Question में कह रहे हैं कि कोई संख्या को तीन चार सात से विभाजित किया जाता है तो शेषफल दो तीन पाँच आता है, तो उस संख्या को चौरासी से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। सबसे पहले ये टर्म्स आपको दिखाई दे रहा है सक्सेसिवली डिवाइड। सक्सेसिवली डिवाइड का मतलब क्या होता है, अगर कोई संख्या है थ्री, अगर कोई संख्या है फाइव, एट और नाइन, ठीक है, अगर इस संख्या को आ, हमारे पास संख्या दी गई है कितना दो सौ, ये 200 को फाइव एट नाइन से डिवाइड किया जाता है तो शेषफल कुछ शेषफल आता है, ठीक है, तो हमें इसको सक्सेसिवली डिवाइड करना है, तो फाइव इंटू हम करेंगे कितना दो सौ, कितने बार में जाएगा चालीस बार में जाएगा। यहाँ से शेषफल कुछ नहीं बचा। अब ये जो भागफल आया ना आपको, जो भागफल आया इसमें हम क्या करेंगे आठ से डिवाइड नहीं, इस, इसमें हम क्या करेंगे आठ से डिवाइड करेंगे। आठ से हम क्या करेंगे चालीस में डिवाइड करेंगे, ना कि हम दो सौ में डिवाइड करेंगे, दो सौ में नहीं, हमें चालीस में डिवाइड करना है। ये कितने बार में जाएगा चालीस, पाँच बार में जाएगा। अब ये जो पाँच है ना, पाँच को हम क्या नौ, पाँच को क्या करेंगे नौ से हम डिवाइड करेंगे, यानी कि नौ इंटू फाइव करेंगे। तो इसी को हम सक्सेसिव डिवाइड कहते हैं। चलिए अब क्वेश्चन, अपने जो क्वेश्चन दिया है उसको हम समझ लेते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन दिया है तीन चार सात, यानी कि हम नंबर्स को हमें क्या मानना पड़ेगा एक्स, लेट नंबर भी हम एक्स मान लेते हैं और क्यूसेंट को भी हम मान लेते हैं क्या, यानी कि जो भागफल है उसको भी मान लेते हैं वाई और जेड मान लेते हैं। चलिए तीन बार दिया है, तीन बार हम क्या करें यहाँ से कॉलम और रो को ड्रॉ कर देंगे। हम यहाँ पर एक जो बीच वाला है ये क्या है, इसको हम क्यूसेंट मान लेते हैं, यह है एक्स, यह है वाई और यह है जेड। ये कि ये, ये है आपका क्या भाजक है, भाजक कर रहे हैं, ये हो जाएगा कितना आपका थ्री फोर सेवन, और ये जो है इधर जो निकल के आएगा वो क्या है रिमाइंडर आपका निकल के आएगा, यानी कि टू थ्री और फाइव। ओके, अब यहाँ से देखिए इसका जो यहाँ पर हम क्वेश्चन ए वन मान लेते हैं, ठीक है। तो हमें सात के लिए नंबर्स क्या निकल के आएंगे, सात के लिए नंबर्स क्या निकल के आएगा, अगर हमें नंबर्स निकालना है तो क्या करते हैं, भाजक इंटू भागफल plus remainder, seven into one plus five, ये क्या है आपका क्वेश्चन है और ये क्या है रिमाइंडर है, ठीक है। यहाँ पर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ये बारह आ जाएगा, कितना आएगा बारह। अब चार के लिए क्या होगा, चार के लिए बारह क्या आएगा क्वेश्चन का काम करेगा, किसके लिए काम करेगा क्वेश्चन के लिए काम करेगा। तो फोर इंटू बारह प्लस थ्री ये कितना हो जाएगा अड़तालीस प्लस तीन इक्यावन। अब इक्यावन इसके लिए क्वेश्चन का काम करेगा तो three into fifty one plus में रिमाइंडर कितना आ रहा है दो आ रहा है। यहाँ से देखिएगा थ्री पाँच तीन पंद्रह और प्लस दो यानी कि एक सौ पचपन। अब एक सौ पचपन को हम क्या करेंगे एटी फोर से डिवाइड करेंगे तो हमें शेषफल यहाँ से प्राप्त होगा, वही हमारा आंसर होगा। वन बार में जाएगा एटी फोर, यहाँ से आएगा वन और यहाँ से आ जाएगा सेवन। शेषफल कितना आ रहा है सेवन आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।